नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को NCERT book class ninth Hindi chapter पाँच स्मृति गद्य खंड काव्य पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, निम्नांकित गद्यांशों में रेखांकित अंशों की संदर्भ सहित व्याख्या और तत्परक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर एक, जाड़े के दिन थे ही तीस पर हवा के प्रकोप से कपकपी लग रही थी, हवा मज्जा तक ठिठुरा रही थी, इसलिए हमने कानों को धोती से बांधा। माँ ने भेजाने के लिए थोड़े से चने भुजा भिजाने के लिए थोड़े से चने एक धोती में बांध दिए। हम दोनों भाई अपना अपना डंडा लेकर घर से निकल पड़े। उस समय उस बबूल के डंडे से जितना मोह था उतना इस उम्र में राइफल से नहीं। मेरा डंडा अनेक सांपों के लिए नारायण वाहन हो चुका था। मक्खनपुर के स्कूल और गांव के बीच पड़ने वाले आम के पेड़ों से प्रतिवर्ष उससे आम झूरे जाते थे। इस कारण वह मूक डंडा सजीव सा प्रतीत होता था। प्रसन्न वंदन हम दोनों मक्खनपुर की ओर तेजी से बढ़ने लगे। चिट्ठियों को मैंने टोपी में रख लिया क्योंकि कुत्ते में जेबें कुर्ते में जेबें न थी। प्रश्न नंबर एक, प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। नंबर दो, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। प्रश्न नंबर तीन, लेखक ने चिट्ठियों को कहाँ रख लिया था? क्वेश्चन नंबर चार, लेखक ने चिट्ठियों को टोपी में क्यों रख लिया? क्वेश्चन नंबर पाँच, लेखक ने डंडे की तुलना किससे की है? उत्तर, संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी गद्य में संकलित एवं श्री राम शर्मा द्वारा लिखित स्मृति नामक निबंध से उदित है। प्रस्तुत अवतरण में लेखक ने अपनी बाल्यावस्था का सजीव चित्रण करते हुए बचपन की छोटी छोटी बारीकियों को स्पष्ट किया है। प्रश्न नंबर दो, रेखांकित अंशों की व्याख्या। लेखक शीत ऋतु का वर्णन करते हुए कहता है कि जाड़े का दिन था, हाड़ कपा देने वाली ठंड थी, इसलिए हमने कानों को धोती से बांध लिया। माँ ने चना भुजाने के लिए उसे एक धोती में बांधकर मुझे दिया। मैं और छोटा भाई डंडा लेकर घर से चल पड़े। उस समय उस बबूल के डंडे से जितना लगाव था उतना आज एक राइफल से नहीं है। मैं उस डंडे से अनेक सांपों को मार चुका था। प्रतिवर्ष इसी डंडे से आम के टिकोरों टुक टिकोरे तोड़े जाते थे, इसलिए वह डंडी मुझे अत्यंत प्रिय था। हम दोनों भाई मक्खनपुर की ओर आगे बढ़े। कुर्ते में जेब न होने के कारण चिट्ठियों को मैंने टोपी में रख लिया था। प्रश्न नंबर तीन, लेखक ने चिट्ठी को अपनी टोपी में रख लिया था। प्रश्न नंबर चार, लेखक ने लेखक के कुर्ते में जेब न थी, इसलिए उसने चिट्ठियों को टोपी में रख लिया था। प्रश्न नंबर पाँच, लेखक ने डंडे की तुलना गरुड़ से की है।
प्रश्न नंबर दो, सांप से फुसकार करवा लेना मैं उस समय बड़ा काम समझता था, इसलिए जैसे ही हम दोनों उस कुएँ की ओर से निकले, कुएँ में ढेला फेंक कर फुसकार सुनने की प्रवृत्ति जागृत हो गई। मैं कुएँ की ओर बढ़ा, छोटा भाई मेरे पीछे हो लिया। जैसे बड़े मृगशावक के पीछे छोटा मृगशावक हो लेता है। कुएँ के किनारे से एक ढेला उठाया और उझकर एक हाथ में टोपी उतारते हुए सांप पर ढेले गिरा दिया, पर मुझे पर तो बिजली सी गिर पड़ी। प्रश्न नंबर एक, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। प्रश्न नंबर दो, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। प्रश्न नंबर तीन, लेखक को कब लगा कि उस पर बिजली सी गिर पड़ी? उत्तर, प्रश्न नंबर एक, संदर्भ। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी गद्य में संकलित एवं श्री राम शर्मा द्वारा लिखित स्मृति नामक निबंध से उदित है। इन पंक्तियों में लेखक ने अपने बचपन की एक घटना का वर्णन किया। स्कूल जाते समय एक कुआँ पड़ता जो सूख गया था, पता नहीं एक काला सांप उसमें कैसे गिर पड़ा था। स्कूल जाते समय बच्चे उसकी फुसकार सुनने के लिए पत्थर मारते थे। प्रश्न नंबर दो, रेखांकित अंशों की व्याख्या। लेखक कहता है कि मैं बचपन में सांप से फुसकार करवा लेना महान कार्य समझता था। मैं और छोटा भाई जब कुएँ की तरफ से गुजरते तो फुसकार सुनने की इच्छा बलवती थी। मैं कुएँ की तरफ बढ़ा और छोटा भाई मेरे पीछे हो गया। कुएँ के किनारे से मैंने एक ढेला उठाया और एक हाथ में टोपी उतारते हुए सांप पर प्रहार किया, लेकिन मैं एक अजीब संकट में फंस गया। टोपी उतारते हुए मेरी तीनों चिट्ठियाँ कुएँ में गिर पड़ी। सांप ने फुसकारा था या नहीं, मुझे आज भी ठीक से याद नहीं। मेरी स्थिति उस समय वही हो गई थी जैसे घास चरते हुए हिरन की आत्मगुल लगने पर निकल जाती है, वह तड़पड़ा रहता है। चिट्ठियों के कुएँ में गिरने से मेरी भी स्थिति हिरन जैसी हो गई थी। क्वेश्चन नंबर तीन, लेखक को टोपी उतारते हुए तीन चिट्ठियाँ कुएँ में गिर पड़ी चिट्ठियाँ कुएँ में गिर पड़ी। उस समय लेखक पर बिजली सी गिर पड़ी। प्रश्न नंबर तीन, सांप को चसु स्वा कहते हैं। मैं स्वयं चसुस्वा हो गया था। अन्य इंद्रियों ने मानो सहानुभूति से अपनी शक्ति आँखों को दे दी हो। सांप के फन की ओर मेरी आँखें लगी हुई थी कि वह कब किस ओर को आक्रमण करता है। सांप ने मोहिनी सी डाल दी थी, शायद वह मेरे आक्रमण की प्रतीक्षा में था। पर जिस विचार और आशा को लेकर मैंने कुएँ में घुसने की ठानी थी, वह तो आकाश कुसुम था। मनुष्य का अनुमान और भावी योजनाएँ कभी कभी कितनी मिथ्या और उल्टी निकलती हैं। मुझे सांप का साक्षात होते ही अपनी योजना और आशा की असंभवता प्रतीत हो गई। डंडा चलाने के लिए स्थान ही न था। लाठी या डंडा चलाने के लिए काफ़ी स्थान चाहिए जिसमें वे घुमाए जा सके। सांप को डंडा से दबाया जा सके था, पर ऐसा करना मानो तोप की मोहरे पर खड़ा होना था। प्रश्न नंबर एक, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। क्वेश्चन नंबर दो, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन, चसु स्वा के नाम से कौन सा जीव जाना जाता है? उत्तर नंबर एक, संदर्भ प्रस्तुत गद्यावरण पंडित श्रीनाथ शर्मा द्वारा लिखित स्मृति नामक इस संस्मरणात्मक निबंध से अवतरित है। प्रस्तुत पंक्तियों में लेखकों ने कुएँ से पत्र निकालने की योजना का वर्णन किया है। क्वेश्चन नंबर दो, रेखांकित अंशों की व्याख्या। लेखक का कहना है कि सांप एक ऐसा जीव है जिसे चसु स्वा के नाम से जाना जाता है। वह मैं स्वयं चसु स्वा हो गया था। मुझे कुएँ में ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे अन्य इंद्रियों ने अपनी संपूर्ण शक्ति नेत्रों को दे दी है। मेरी आंखें सांप के फन पर थी कि सांप किस तरह से आक्रमण कर सकता है, इसलिए मैं बिल्कुल चौकन्ना था चौकन्ना था। उधर सांप भी मेरे आक्रमण की प्रतीक्षा में था। मैंने जिस संकल्प के साथ कुएँ में प्रवेश किया था, लगता था संकल्प अधूरा ही रह जाएगा। सांप से सामना होते ही मेरी योजना एवं आशा असंभव सी प्रतीत होने लगी। लाठी डंडा चलाने के लिए पर्याप्त स्थान चाहिए। कुएँ में डंडा चलाने के लिए स्थान बहुत कम था। वहाँ केवल सांप को डंडा से दबाया जा सकता था, लेकिन ऐसी करना तोप के आगे डंडा खड़ा होना था। प्रश्न नंबर तीन, चसु स्वा के नाम से सांप को जाना जाता है। माना जाता है कि सर्प कर्ण विहीन होने के कारण आँख से सुनता भी है। आँख से सुनता भी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.